Ayurved samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, हमारे जो nuskhe होते हैं वो वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें इस चैनल को आज और अभी शेयर करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मसूर की दाल की। भारत देश में दाल आहार का एक मुख्य हिस्सा है। ये आहार पोषण से भरपूर होता है, लेकिन आप ये जानकर चौंक जाएंगे कि इसमें स्वास्थ्य के साथ साथ सौंदर्य के गुण भी छिपे हैं। आप इस दाल से बेहतरीन फेस पैक बना सकते हैं और आपकी त्वचा को चमका सकते हैं। आइए बिना टाइम खर्च किए हम लोग विस्तार से इसके फेस पैक बनाने की विधि देख लेते हैं। नंबर एक, मसूर दाल और दूध का फेस पैक। ये फेस पैक चेहरे की टैनिंग हटाने के लिए बहुत अच्छा रहता है। इसी के साथ ये आपके त्वचा की रंगत को भी सुधारता है। इस पैक को बनाने के लिए मसूर की दाल को रात भर भिगोकर रख दें और अगले दिन उसे ग्राइंड कर लें और गाढ़ा पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट में एक बटे तीन कप ठंडा कच्चा दूध मिलाएं। अब इसे चेहरे और गर्दन पर अच्छे से लगा लें और बीस मिनट बाद इसको सादे पानी से धो लें। आप देखेंगे कि आपका चेहरा कुछ ही दिनों में निखरने लगा है। सप्ताह में तीन बार आप ये कर सकते हैं। नंबर दो, मसूर की दाल और नारियल का फेस पैक। ये फेस पैक हर तरह की त्वचा के लिए उपयोगी है। आप इसे रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पैक को आप आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। इसके लिए आप एक मुट्ठी भर मसूर की दाल को ग्राइंड करें और इसका पाउडर बना लें। अब एक चम्मच मसूर दाल के पाउडर को कटोरी में डालें और उसमें दो चम्मच कच्चा दूध, एक चुटकी हल्दी और कुछ नारियल की बूंदें डालें। अब इस मिश्रण को उंगली की मदद से चलाएं ताकि गाढ़ा पेस्ट बन जाए और फिर इसे पाँच मिनट के लिए चेहरे पर लगा लें। थोड़ी देर बाद थोड़ा पानी लेकर स्क्रब करते हुए साफ कर लें। नंबर तीन, मसूर की दाल और बादाम तेल का फेस पैक। ये फेस पैक सबसे बेहतर है जिसकी त्वचा ड्राई रहती है और जिनके दाग धब्बे रहते हैं उनके लिए। इस फेस पैक को बनाने के लिए आप मुट्ठी भर मसूर की दाल को रात भर भिगो दें। उसके अगले दिन ग्राइंडर से गाढ़ा पेस्ट बना लें। इस पेस्ट में एक चम्मच कच्चा दूध और एक चम्मच बादाम का तेल मिक्स कर लें। अब इस पेस्ट को आप अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। पंद्रह से बीस मिनट बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से आप धो लें। आप देखेंगे कि आपका जो चेहरा है वो निखर गया है और गोरा हो गया है। दोस्तों, Ayurved samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए nuskhe वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved samadhan, क्योंकि Ayurved samadhan है हर रोग का निदान।